Hello Dosto, techno Vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको टॉप अपकमिंग स्मार्टफोन के बारे में बताऊंगा जो हमें इस महीने India में देखने को मिलेगा, कौन से डेट में लॉन्च होगा, क्या है इसका स्पेसिफिकेशन, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम एक न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। यहाँ पर दोस्तों फरवरी में जो फोन लॉन्च हुए हैं वो बहुत ही ज़्यादा नहीं था दोस्तों, कम था। लेकिन मार्च के महीने में बहुत सारे फोन्स हैं जो लॉन्च होने वाले हैं और बहुत सारे 5G phones launch होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले फोन की बात करें तो दोस्तों जो कंफर्म है वो है रेडमी का नोट 10 सीरीज, फोर्थ मार्च को लॉन्च होगा। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले, 108 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिलेगा, न्यू डिजाइन और गेमिंग प्रोसेसर, साथ में बड़ी बैटरी देखने को मिलेगा। दोस्तों ये फोन्स बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। अब देखते हैं रेडमी वाले क्या प्राइस में India में लॉन्च करते हैं, ये तो हमें फोर्थ मार्च को ही पता चलेगा। इसके बाद बात करते हैं आसूस की। यहाँ पर दोस्तों आसूस का rog phone 5 जो टेंथ मार्च को लॉन्च होगा, ये rog phone 3 का सक्सेसर होगा। इसमें आपको स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर देखने को मिलेगा, पीछे की साइड में secondary display, AMOLED display, higher refresh rate वगैरह देखने को मिलेगा। अब देखते हैं आसूस जो है क्या प्राइस में इसे लॉन्च करता है, क्योंकि दोस्तों India में प्राइस जो है बहुत मायने रखता है। तो आसूस क्या प्राइस पे इसे लॉन्च करता है ये तो हमें टेंथ मार्च को ही पता चलेगा। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं अगले फोन की, तो यहाँ पर माइक्रोमैक्स का इन सीरीज का भी स्मार्टफोन हमें देखने को मिलेगा। ये फोन जो है फोर जी होगा, higher refresh rate, liquid cooling वगैरह देखने को मिलेगा। अब देखते हैं माइक्रोमैक्स वाले मार्च में कौन से डेट में लॉन्च करता है, लेकिन हायर पॉसिबिलिटी है कि मार्च में माइक्रोमैक्स का एक फोन जो है देखने को मिलेगा। इसके अलावा बात करें अगले फोन की तो ओप्पो भी दोस्तों बहुत सारे फोन्स जो है लॉन्च करने वाले हैं, जहां पर F nineteen, F ninety pro या फिर फाइंड एक्स टू का सक्सेसर फाइंड एक्स थ्री, थ्री pro वगैरह जो है लॉन्च कर सकते हैं। लेकिन मार्च में ओप्पो का दो तीन फोन तो हमें देखने को जरूर मिलेगा। अब क्या प्राइस में इसे ओप्पो लॉन्च करता है ये तो उसी टाइम पता चलेगा। साथ ही दोस्तों सैमसंग भी कहाँ पीछे हटने वाले हैं, ये तो बहुत सारे फोन्स लाने वाले हैं। ए सीरीज के, एम सीरीज के, I think M series के एम ट्वेल्व और ए सीरीज के ए थर्टी टू, ए फिफ्टी टू या फिर ए सेवेंटी टू, बहुत सारे फोन्स हैं दोस्तों सैमसंग का। मार्च में सैमसंग की तरफ से फोन जो है देखने को मिलेगा ही। रियलमी, इसे कैसे भूल सकते हैं दोस्तों, realme 8 series जो है टीज होना चालू हो गया है और ये बहुत जल्द मार्च में ही हमें देखने को मिलेगा। रियलमी 8, 8 प्रो, इसका नंबर सीरीज दोस्तों बहुत ही पॉपुलर है। I think ये 8 प्रो जो है फाइव जी होगा बड़ी बैटरी, एमोलेड डिस्प्ले वगैरह, हायर रिफ्रेश रेट वगैरह देखने को मिलेगा। अब देखते हैं एट सीरीज कौन से डेट में लॉन्च होता है मार्च में और क्या प्राइस पर लॉन्च होता है, क्योंकि दोस्तों India में प्राइस जो है बहुत मायने रखता है। अब देखते हैं रियलमी वालों India में क्या प्राइस पर लॉन्च करता है इसे, ये तो हमें उसी टाइम पता चलेगा। नेक्स्ट स्मार्टफोन की बात करें तो oneplus nine, one plus वाले भी oneplus 9 series जो है लॉन्च कर सकते हैं मार्च में। oneplus 9, 9 Pro, इसके काफी दिनों से लीक्स वगैरह देखने को मिल रहा है। ये हायर पॉसिबिलिटी है कि मार्च में ही 9 सीरीज देखने को मिल जाए। अब देखते हैं वन प्लस वाले क्या प्राइस पर इस लॉन्च करते हैं, क्या प्रोसेसर होता है, कैसे डिस्प्ले देखने को मिलेगा, ये तो हमें उसी टाइम पता चलेगा जब ये लॉन्च होगा। इसके अलावा बात करें अगले स्मार्टफोन की तो पोको का x3 pro हमें इसी महीने देखने को मिल सकता है। ये 4G होगा। अभी हाल ही में BIS में सर्टिफाइड हुआ था तो यहाँ पर 4G दिखा रहा था, और साथ में F series का भी F2 वगैरह देखने को भी मिल सकता है। इसके अलावा बात करें अगले फोन की तो वीवो को कैसे भूल सकते हैं दोस्तों। वीवो जो है 11 स्मार्टफोन जो है लाने वाले हैं, जिसमें आपको वीवो का x60 या फिर v21 series जो है देखने को मिलेगा। और अभी 3 मार्च को चाइना में S9 जो है लॉन्च होने वाला है, वो भी शायद हमें India में देखने को मिल सकता है मार्च के महीने में। अब देखते हैं वीवो कौन से सीरीज को पहले लॉन्च करता है, क्या प्रोसेसर है, क्या प्राइस पर लॉन्च करता है, ये तो हमें इसी महीने पता चलेगा। तो दोस्तों इस महीने जो है बहुत सारे फोन्स जो है लॉन्च होंगे, इसमें से मैं redmi note 10 series के लिए काफी एक्साइटेड हूँ। लेकिन दोस्तों आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना कि आप कौन से फोन के लिए सबसे ज्यादा एक्साइटेड हैं। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।